हेलो दोस्तों, नमस्कार। Golden Chance इंस्टीट्यूट में स्वागत है दोस्तों। आज हम रीजनिंग से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आए हुए दोस्तों, जो कि आपको बेहद पसंद आएगा। चलिए दोस्तों, बिना देर किए हुए हम शुरू करते हैं। और इससे पहले हम बताना चाहते हैं कि जो भी हमारे नए दोस्त हैं, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बने बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि जो भी हम वीडियो अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे और आप वीडियो को देख सको। चलिए दोस्तों, बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, कह रहा है नीचे दिए गए प्रश्न में संबंधित शब्द को चुनिए। कह रहा है मुर्गी का जो रिलेशन अंडा से है तो पेड़ का रिलेशन किससे होगा। मुर्गी से क्या होता है, अंडा पैदा होता है, तो पेड़ से क्या पैदा होगा। तो दोस्तों इससे फल पैदा होगा, जो कि करेक्ट ऑप्शन डी नंबर में हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, कह रहा है नीचे दिए गए प्रश्न में संबंधित संख्या को चुनना है। देखिए सेवन से सेवन से छप्पन बन रहा है दोस्तों, सात से छप्पन बन रहा है, तो ग्यारह से क्या बनेगा दोस्तों। तो छप्पन कैसे बना, अगर हम सात का स्क्वायर कर देते हैं दोस्तों तो सात सता उनचास हो जाता है, और इसी सात को हम फिर इसमें ऐड कर देते हैं दोस्तों तो कितना हो जाएगा, छप्पन हो जाएगा। अब वैसे इसको जो है स्क्वायर करेंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, एक सौ इक्कीस हो जाएगा। अब इसी एक सौ इक्कीस में ग्यारह को जो है, इसी ग्यारह को हम ऐड कर देते हैं तो एक एक दो, दो एक तीन, एक सौ बत्तीस हो जाएगा। और एक सौ बत्तीस किस ऑप्शन में है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी में है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा तीसरा है दोस्तों, कह रहा है नीचे दिए गए श्रृंखला को पूरा करें। अब यहां देखिए सौ से पचास, फिर बावन छब्बीस, फिर अट्ठाईस से क्वेश्चन मार्क, सोलह से आठ। देखिए आठ दूना सोलह गुणे दो कर रहा है। अब इसमें छब्बीस दूना बावन गुणे दो कर रहा है, पचास दूना सौ, दो दो का जोड़ा में कर रहा है, गुणा कर रहा है, तो यहाँ देखिए चौदह दूना अट्ठाईस हो जाएगा दोस्तों। कितना क्या भरा जाएगा, चौदह भरा जाएगा दोस्तों, जो कि ऑप्शन नंबर ए में करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा कह रहा है नीचे दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात करना है दोस्तों। तो कह रहा है जो चार से चार बारह सोलह से, जैसे चार से दस से छह बन रहा है तो बारह इतना अड़तालीस बन रहा है, इससे बन रहा है इतना। तो देखते हैं अब हम कैसे हमारा बनता है, तो देखते हैं दोस्तों। अब देखिए अगर हम चार को चार का स्क्वायर कर देते हैं दोस्तों तो चार चौका सोलह हो जाता है। अब इस दस को अगर हम इसमें घटा देते हैं तो कितना निकल के आएगा, छह निकल के आएगा। तो अब ऐसे इसमें बारह, बारह का अगर स्क्वायर करते हैं दोस्तों, बारह का स्क्वायर कर देते हैं तो बारह ब्रह्म में एक सौ चौवालीस होता है। अगर एक सौ चौवालीस में जो है एक सौ छियानवे को घटा देते हैं, छियानवे को घटा देते हैं तो चौदह में से छह गया आठ। अब देखिए तेरह में से नौ गया चार, अड़तालीस निकल के आएगा, जो कि यहाँ अड़तालीस लिखा गया है। तो अब ऐसे इसमें करेंगे सोलह का हम स्क्वायर कर देंगे दोस्तों, सोलह का अगर स्क्वायर करते हैं तो दो सौ छप्पन होता है। कितना होता है, सोलह का दो सौ छप्पन होता है। दो सौ छप्पन में अगर हम एक सौ बावन घटा देते हैं तो छह में से दो जाएगा, कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। अब पांच में से पांच चार आ जाएगा, पांच में से पांच जाएगा जीरो आ जाएगा, दो में से एक जाएगा एक आएगा, एक सौ चार आएगा दोस्तों, एक सौ चार आएगा। एक सौ चार किस ऑप्शन में है, बी नंबर ऑप्शन में है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पांचवा कह रहा है नीचे दिए गए प्रश्न में निम्नलिखित शब्दों का सही क्रम बताएं। यहां देखिए महाविद्यालय, शिशु, बच्चा, विद्यालय, युवा। तो देखना है हमें कि क्या होता है। तो सबसे पहले शिशु आता है। क्या आता है दो, दोस्तों, शिशु आता है, जो कि अब उसके बाद शिशु जो होता है थोड़ा बड़ा होता है तो उसको बच्चा कहते हैं। क्या कहते हैं, बच्चा कहते हैं दोस्तों। जब बच्चा थोड़ा सा जो है बड़ा हो जाता है तो उसको विद्यालय भेजा जाता है दोस्तों। कहाँ भेजा जाता है, विद्यालय भेजा जाता है। जब विद्यालय बच्चा विद्यालय में जाता है तो थोड़ा बड़ा और हो जाता है तो उसको क्या बोलते हैं, युवा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, युवा बोलते हैं। अब युवा जब हो जाएगा तो महाविद्यालय में अपने आप जाना चालू कर देगा, जो कि ए नंबर पर है। अब देखना है इसमें कि two three four five one किसमें, किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर डी में है, जो कि करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छठा है हमारा, कह रहा है नीचे दिए गए प्रश्न में विषम संख्या का पहचान करना है दोस्तों। एक सौ तिरसठ है, एक सौ इकतीस है, एक सौ सैंतीस है, यहाँ एक सौ छाछठ है। देखना ये देखना है कि तो एक सौ तिरसठ जो है क्या है, अभाज्य संख्या है दोस्तों। क्या है, अभाज्य है। और एक सौ इकतीस भी अभाज्य है और यहाँ एक सौ सैंतीस भी अभाज्य है, लेकिन एक सौ छाछठ क्या है तुम्हारा भाज्य है दोस्तों, भाज्य जो कि कट जा रहा है दो से, देखिए भाज्य है, और इसीलिए यह जो है हमारा विषम संख्या हो जाएगा और यही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा सातवां है, कह रहा है पति पत्नी परिवार में कौन सा वेन डायग्राम बनेगा। देखिए जैसे परिवार हो गया, क्या हो गया? परिवार। परिवार में क्या आते हैं? पति भी आता है, पत्नी भी आता है। तो कौन सा वेन डायग्राम में बना है? तो डी नंबर हमारा बना है जो कि करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा आठवां है, कह रहा है यल का अर्थ गुणा है, यम का अर्थ भाग है, पी का अर्थ धन है, क्यू का अर्थ माइनस है, तो दिए गए समीकरण का मान ज्ञात करना है। तो हमको सबसे पहले लिख लेना है सोलह, यहाँ पी का अर्थ क्या दिया है? प्लस दिया है। अब उसके बाद चौबीस लिख लेना है दोस्तों। अब यम का अर्थ क्या दिया है? भाग दिया है। क्या दिया है? भाग दिया है। आठ कर देना है, अब लिख देना है। अब क्यू, क्यू का अर्थ क्या कह रहा है? क्यू का अर्थ माइनस कह रहा है, माइनस सिक्स हो जाएगा। यम का अर्थ फिर कह रहा है भाग कह रहा है, दो हो जाएगा। अब यल का अर्थ क्या कह रहा है? गुणा कह रहा है, तीन हो जाएगा। हम समीकरण पूरा लिख लिए, ऐसे बन गया। अब इसको सॉल्व करना है। अब यहां देखिए इसका भाग करेंगे, पहले भाग करते हैं तो सोलह, अब इसका भाग करेंगे तो सोलह प्लस आठ त्रिक चौबीस, तीन आ जाएगा दोस्तों, माइनस छह हो जाएगा, माइनस छह नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पे, यहाँ पर भी भाग है, यहाँ पर भी भाग है, दो तिहाई छह, माइनस तीन निकल के आएगा। अब गुणे तीन देखना है ना, आप ये वाला लिख लिए। अब देखिए फिर सोलह, अब गुणा को सॉल्व करना है, सोलह प्लस तीन माइनस तीन त्रिका नौ। अब देखिए हमको प्लस और जो है प्लस प्लस करना है। अब सोलह में तीन जो है जोड़ेंगे, इसको जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा? उन्नीस आ जाएगा। कितना हो जाएगा? उन्नीस, सोलह तीन उन्नीस। अगर इस उन्नीस में अगर नौ हम घटा देंगे तो कितना आ जाएगा? दस आ जाएगा। दस हमारा किस ऑप्शन में है? जो कि सी नंबर में है, यही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर हमारा नौ है, कह रहा है देखिए दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं। तो सबसे पहले हम यह चतुर्भुज जैसे दिया गया है तो इस चतुर्भुज को हम काउंट कर लेंगे। इसमें जो दिया है तो यहाँ पर देखिए दिया गया है, तो अब इसमें कुछ नहीं करेंगे, नंबर डालेंगे एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ। इस चतुर्भुज को हम गिन लिए तो आठ करते, चतुर्भुज का मतलब होता है आठ अगर है तो आठ गुणे दो कर देंगे तो आठ दूना सोलह आ जाएगा। अब देखना है दोस्तों, अब इसमें देखिए ए वाला एक ए वाला है, ए, सोलह एक सत्रह हो जाएगा। अब देखिए सत्रह एक, यहाँ एक है, इधर भी अट्ठारह हो जाएगा, अट्ठारह हो गया, एक अट्ठारह हो गया। अब देखना है दो बड़े दिख रहे हैं, कौन सा है, दो बड़े बड़े दिख रहे हैं। यहां से देखिए, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक एक हो गया, उन्नीस हो गया। अब यहां से एक हो गया और यहां से एक और बीस हो गया। कुल टोटल कितने हो गए, बीस हो गए। कितने हो गए, बीस हो गए। बीस किस ऑप्शन में है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी में है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा दसवां है, कह रहा है इसमें दोस्तों जे जे एम पी क्यू से क्या बन रहा है, एच के एन ओ बन रहा है। तो जे से देखिए हमारा एच बन रहा है, जे कितने पर आता है, दस पर आता है, और एच कितने पर आता है, आठ पर आता है, तो माइनस दो हो रहा है। अब इसमें यम जो है देखिए तेरह पर आता है, के कितने पर आता है, ग्यारह पर आता है, तो इसमें भी माइनस दो हो रहा है। तो अब यहां देखिए पी जो है सोलह पर आता है, एन चौदह पर आता है, तो इसमें भी माइनस दो हो रहा है दोस्तों। क्यू जो है अट्ठारह पर आता है, ओ जो है क्यू सॉरी क्यू सत्रह पर आता है, और ओ जो है हमारा पी वो पंद्रह पर आता है, तो कितना का माइनस हो रहा है इसमें, माइनस दो का इसमें भी हो रहा है। तो माइनस दो माइनस दो माइनस दो का हो रहा है, तो अब ऐसे उसमें भी माइनस दो हमको करना है। एल सी ओ पी, अब इसमें माइनस टू हमेशा कर देना है दोस्तों। एल कितने पर आता है हमारा जो है, एल देखिए बारह पर आता है, तो बारह में अगर दो माइनस करेंगे तो दस आएगा, दस क्या, दस पर क्या आएगा दोस्तों, जे आएगा। अब देखिए सी हमारा तीन पर आता है, तीन पर, और तीन में माइनस दो करेंगे तो एक आएगा, एक कितने पर आता है, ए पर आता है। अब ओ देखिए, ओ हमारा पंद्रह पर आता है, अगर इसमें हम दो माइनस करेंगे तेरह हो जाएगा, तेरह किस पर आता है दोस्तों, यम पर आता है। अब देखिए पी हमारा सोलह पर आता है, सोलह में अगर हम दो माइनस करेंगे चौदह हो जाएगा, चौदह कौन सा नंबर आता है, चौदह पर एन आता है जो दोस्तों। अब देखिए यहां पर जे ए एम एन निकल के आया, किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी में है, जो कि करेक्ट हो जाएगा दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा ग्यारह है, कह रहा है नीचे दिए गए प्रश्न में विषम अक्षरों को पहचान करें। विषम अक्षर पहचानना है दोस्तों, देखना सीधे सीधे दिख रहा है दोस्तों। इस नंबर में देखिए पांच है अल्फाबेट हैं और इसमें भी पांच हैं और इसमें भी पांच हैं, लेकिन इसमें दोस्तों देखिए चार ही हैं। सब में पांच पांच हैं लेकिन इसमें चार है, तो ऑप्शन नंबर हमारा बी जो है विषम हो जाएगा, यही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा देखिए बारह कह रहा है नीचे दिए गए प्रश्न आकृति का दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करें। दर्पण प्रतिबिंब देखिए यहाँ पर दर्पण यहाँ पर रखा गया है, तो यहाँ देखिए पहले क्या बनेगा, पहले देखिए ऐसे बना लेते हैं, दर्पण प्रतिबिंब ऐसे बना लेते हैं। तो यहाँ देखिए गुणा हो गया, अब यहाँ पर माइनस हो जाएगा, यहाँ पर देखिए प्लस हो जाएगा, यहाँ पर भाग हो जाएगा। किस ऑप्शन में ऐसे बना है, तो ऑप्शन नंबर डी में बना है जो कि करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों, नीचे दिए गए प्रश्न आकृत कौन सा उत्तर आकृति में निर्मित है। यहाँ पर जो बना है दोस्तों किस उत्तर आकृति में है, देखिए इसमें नहीं बना है दोस्तों, इसमें नहीं बना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ए यहाँ से यहाँ तक बन में बना है, जो कि ऑप्शन नंबर डी में बना है और यही जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आज हम इस वीडियो में मात्र इतने ही क्वेश्चन लाए हुए थे। हमें उम्मीद है आपको यह पसंद जरूर आया होगा। यदि पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए और जो है जो भी हमारे नए दोस्त हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम ऐसी वीडियो रोज लाते हैं। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही, नमस्कार।